गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग, गुड आफ्टनून जब भी आप ये विडियो देख रहे हैं CA Inter November 23 का एक्जाम अब बहुत करीब सारे ही एस्पिरेंट्स के मन में एक बहुती डर का महौल है और उसी डर को कम करने के लिए हमने गुरु ग्यान सीरीज को इंट्रोड्यूस किया था फर सब्जेक्ट अफ अचाउंट्स, एडवांस अकाउंट्स, कॉस्ट, एफम और टैक्स जिसको आप सारे ही लोगों ने बहुत सराह, बहुत प्यार दिया और बहुत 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 व्यूज भी दिये उसके लिए थैंक्यू सो मच अल अफ यू और वो गुरु ग्यान सीरीज आपके एक्जाम में आपको हेल्प करे और आपके 10-15-20 मार्क्स एक्स्ट्रा आये हर पेपर में सर आपके मूँ में घी शकर, थैंक्यू सो मच घी शकर की जगा रजगुल्ला चितरंजन का हो जाए तो मज़ा यह लग है अब उसी गुरु ग्यान सीरीज में अकाउंट्स वाला सब्जेक, गुरुप वन अकाउंट्स वाला सब्जेक का लास्ट वीडियो जो 2 नवेंबर को हमारा अकाउंट्स का पेपर है अब हम लोग उसका लास्ट रिविशन करने के लिए पुरी स्ट्राटजी बना रहे है तो किस तरीके से हम अकाउंट्स के पेपर का लास्ट दे रिविशन या डे बिफोर एक्जाम का रिविशन प्लान करें उसके उपर मैं एक गाइडलाइन विडियो आपको दे रहा हूं पुरी चीजे समझा रहा हूं और इसी तरीके से आपको अपना फाइनल रिविशन करना है ताकि अकाउंट्स के पेपर में इस बार हम सब एक्जैम्शन स्कोर करें और पास हो या फेल में 24 एक्जैम में अकाउंट्स का पेपर वापस अटेम्ट ना करना पड़े मैं चाहूंगा जो भी बच्चे सिर्फ ग्रूप वन दे रहे हैं इस तर्म में सिर्फ ग्रूप वन आप प्लीज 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 अकाउंट्स के पेपर को बहुत सीरियसली लिखना ट्राई करना एक्जैम्शन स्कोर करने का चाहे रिजल्ट कुछ भी हो हम तो चाहेंगे आप पास हो जाए चाहे रिजल्ट कुछ भी हो अगर अकाउंट्स का पेपर एक्जैम्ट हुआ और accounts exam in May 24, तो हम लोगों का target भया, exemption से नीचे कुछ नहीं होना चाहिए in the paper of accounts, चाहे paper कैसा भी आए, easy, difficult या average, हम लोगों को वो exemption score करना है, यह जो accounts का exam हमारा 2 November को है, इसकी हम last revision चालू करेंगे 3 दिन पहले, यानि 3 दिन हम लोग देंगे accounts के paper के लिए, 30 October, 31st October and 1st November, यह 3 days हम लोगों को देने है, चाहे आप कितने भी अच्छे हो accounts में, चाहे आप कितने भी confident हो, please give these 3 days, और properly इस 3 दिन को plan करेंगे, properly इस 3 दिन में accounts का revision करेंगे, so that हम अपने लक्ष को पा सके, जब आप अपने accounts का revision कर रहे हो, remember, सिर्फ revision करने से, revise करने से नहीं होगा, आपको हर chapter में जो important portion है, उसके कुछ question हाथ से बना लेने है, so that exam, first exam में, कोई paper, कोई question बनाने जाओ, तो वो question बीच में ना अठके, और आप properly जो भी question शुरू कर रहे हैं, उसको complete कर पाओ, मैंने हर chapter के पास, ये practice, आप मेरी book से कर सकते हो, आप अपने सर की book से कर सकते हो, अगर आप मेरे से नहीं पढ़े हुए हैं, या फिर मैंने जो marathon, ये marathon conduct किया था, अन्ती मध्याय, उस marathon के questionnaire से भी, आप practice कर सकते हो, उसमें the best questionnaire जो exam representative होते हैं, तीस तरीक को हम लोग सबसे पहले करेंगे, single entry, insurance claim, investment, higher purchase, ये चार चाप्टर, around 30 marks का, 30 marks का content आपको exam में इन चार चाप्टर से देखने मिलेगा, सबसे पहले हम ये चार चाप्टर सल्टाएंगे, इसके बाद company accounts का bonus and right issue और preference share, around 10 mark का question exam में आपको इससे देखने मिलेगा, और दो accounting standard हम करेंगे, accounting standard 1 and 11, कौन से accounting standard important है इस exam के लिए, मैंने already गुरु ग्यान विडियो बना रखा है, नहीं देखा तो जरूर देखना बहुत help करेगा, 30th को ये revision करने और questions बनाने के बाद, 31st को we will move to, सबसे पहले हम department करेंगे, जो 10 mark का एक question almost हर टम में आता है, फिर हम लोग company accounts में cash flow statement, debentures, pre-post-managerial remuneration, ये 4 chapter करेंगे, remember debentures हमेशा investment हो जाए, उसके बाद ही लिजेगा, because investment करने के बाद, debenture के कुछ portions काफी easy हो जाते हैं, जो mainly interest calculation से linked है, accounting standard में, accounting standard 2, 12 और 16 आपको 31st को देखना है, जो मैंने bracket में number of question लिखे हैं, जरूर बना लीजेगा, 1st November को जो बचे कुछे chapter है, जो 2 important chapter company, FS और branch, ये मैंने last में इसलिए रखा है, because I want कि आप ये last दिन पढ़ो, so that next दिन आप इनको easily execute कर पाओ, company financial statement में एक question, जिसमें balance sheet और PL दोनों बनाना है, और एक question जिसमें सिर्फ balance sheet बनाना है, ये दो question जरूर हाथ से बना के जाए on the last day, एक question dividend का देख के जाए, जिसमें reserve से अगर dividend देते हैं, तो क्या-क्या criteria's fulfill करनी होती है, उसका question देख के जाए, branch बड़ा chapter है, सबसे पहले start कीजेगा dependent branch, debtor stock and debtor system पहले कीजेगा, फिर foreign branch में जाएएगा, फिर जो independent branch है उसमें जाएएगा, ये इस तरीके से आप branch को complete कीजेगा, और बचा AS10 वो AS10 आप इसके बात करेंगे, जो हमारा date of exam रहेगा, 2nd November the day of exam, उस दिन सुबह, जितने भी आपका पास time है, 3 घंटा, 4 घंटा, 5 घंटा, आप सिर्फ एक ही काम करेंगे, सारे accounting standards को एक बार revise करेंगे, ये accounting standards के revision के लिए, मैंने अंति मध्याय वाले marathon में, एक 20 pages का sheet दिया था, जिसमें मेरा hand written revision notes था, जो हर point of AS को cover कर रहा था, और उसके basis पे आप अपना exam में answer अच्छे से frame कर सकेंगे, तो आप वो अंति मध्याय वाला जो मेरा revision note था, AS का जरूर follow करना, सर, chapter को revise कैसे करें, मैंने आपको summary book दे रखी है, जिसमें हर chapter का हमने summary लिक रख है, आप उसको follow करें, and question बनाने के लिए, आप मेरा anti-madhyay का questionnaire को follow कर ले, अगर इस तरीके से हम तीन दिन देकर, अपने accounts paper को revise करते हैं, मेरे को नहीं लगता कोई भी ऐसा reason कि 60 से नीचे, आपके paper में आने चाहिए, 100% you will score an exemption, मेरी दुआ है आपके साथ, all the best to all of you, अच्छे से exam देना, and exam के बाद, जब आपको लगे कि हाँ, Guru Gyan Series ने हमें help किया, Sir के marathon ने हमें help किया, जरूर हमारा उत्सा बढ़ाने के लिए, comment leave करना YouTube में, कि Sir, yes, अब exam देके ऐसा लग रहा है, कि we will get through, और हम लोग बहुत अच्छे से करके आये हैं, answer your videos, Namnish Sir's videos, Amit Sir's videos help us a lot. Done. This motivates us in doing a lot of good work for you all. Thank you so much. अच्छे से पढ़िये, all the best to all of you. Bye-bye.